बेंगलूरू कार्याले में करनाटक लोका युक्त कांस्टेबल अटेक कर गिरफतार हमलावूर कथित तोर पर शिकायत करताओं जो बेंगलूरू में बहुमन जिला और इमारत के भूतल में उनके कार्याले में करनाटक के लोका युक्त न्याय मूर्ती पी विश्वनात चेटी से मिलने के लिए आया था कि एक भीड में था करनाटक के सबसे वरिष्ठ फ्रष्टाजार विरोधी अधिकारी उसके लोका युक्त आज बेंगलूरू में अपने कार्याले में बार बार छेड़ खानी के बाद अस्पताल में भरती कराया गया था पिछले साल उच्च न्यायाले के पूर्व न्यायाधीश न्याय मूर्ती पी विश्वनात चेटी को एक राजे द्वारा भष्टाजार विरोधी लोकपाल का नाम दिया गया था जिस पर एक शिकायत के साथ उनके पास गया और कहा गया कि मामला बंद हो गया है हमलावर तेज राज शर्मा को गिरफतार कर लिया गया है उन्होंने शिकायत की थी कि उसने अनुबंद के लिए आवेदन नहीं किया था जस्टिस शेटी ने उन्हें बताया कि उनके मामले की जाच की गई और बंद किया गया एक पुलिस अधिकारी ने कहा कुछ हुआ उसने अपना गुसा खोद दिया अपनी जेब से एक चाकू निकाला और न्याय मूर्ती शेटी को दो तीन बार मा डाला न्याय मूर्ती पी विश्वनात शेटी को एक व्यक्ती द्वारा अपने कार्याले में छेड़ दिया गया था हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है और पुलिस खटना की जांच कर रही है न्याई मूर्ती शेटी खत्रे से बाहर है और एक निजी अस्पताल में इलाज किया जा रहा है सरजरी के बाद जस्टिस शेटी चोहतर खत्रे से बाहर है एको हथ्यार दिखाया गया था चाकू बड़ी है ऐसा लग रहा था कि यह लोगायुक्त की हत्या का प्रयास था पुलिस जांच कर रही है कि हमलावर मेटल डिटेक्ट को पार कर जाने और कई पुलिस गर्मियों को पार करने के बाद लोगायुक्त की पहली मंजिल के कार्याले में कैसे पहुँच पा रहा था किसी के लिए कोई बार नहीं था कोई भी उनकी शिकायतों के साथ उन तक पहुँच सकता था कोई सशस्त्र गार्ड नहीं था जिसने हमलावर को पागल कहा कई CCTV कैमरे हैं एक मेटल डिटेक्ट और कई लोग देख रहे हैं हम कैसे कह सकते हैं कि सुरक्षा भंग रहा है श्रीकालपा ने कहा हाला कि उर्व लोकयुक्त संतोष हागर ने इस द्रिश्य को खारज कर दिया उन्होंने कहा यह बहुत ही चौकाने वाला और अप्रत्याशत है निश्चत रूप से सुरक्षा भंग हुआ है इस खटना ने इस साल के बाद के चुनावों के लिए तैयार राज्य के साथ मजबूत राजनीतिक प्रतिक्रियाओं को प्रेरित किया है अगर लोकायुक्त की जिंदगी के लिए कोई सुरक्षा नहीं है तो करनाटक में आमादमी के बारे में क्या है कॉंग्रेस सरकार के तहत कानून और व्यवस्था तूट गई है क्या हमें इस से बहतर उदारन चाहिए भाजपा नेता अर्विंद लिम्बोवली ने कहा